सब्सक्राइब कीजिए prime TV tech YouTube channel को, बेल आइकन को दबाएं और ऑल नोटिफिकेशन को ऑन करें सबसे पहले टेक वीडियोस देखने के लिए।
फ्रेंड्स, यदि आप 40 इंचेस में एक स्मार्ट एलईडी टीवी परचेस करने का प्लान कर रहे हैं तो यहाँ पे आपके लिए एक कंफ्यूजन बहुत बड़ा क्रिएट हो जाता है, क्योंकि रिसेंटली अभी वन प्लस ने अपनी y series अपनी नई 40 इंच में लॉन्च की है। साथ ही साथ में यहाँ पे आपको Xiaomi यानी कि Mi TV भी आपको यहाँ पे 40 इंचेस में आपको 4A horizon जो सीरीज़ थी तो उसकी आपको लेटेस्ट टीवी आपको देखने मिल रही है। तो दोनों ही 40 इंचेस में बेस्ट आपको यहाँ पे फीचर्स के साथ में टीवी प्रोवाइड हो रही हैं। तो अब माइंड में कंफ्यूजन ये हो रहा है कि कौन सी एलईडी टीवी रहेगी आपके लिए बेस्ट और आपको कौन सी एलईडी टीवी परचेस करनी चाहिए। तो इस वीडियो को यदि आप लास्ट तक देखते हैं तो आपके माइंड का सारा कंफ्यूजन दूर हो जाएगा और आप चूज कर पाएंगे कि आपके लिए दोनों में से कौन सी एलईडी टीवी बेस्ट रहेगी। तो ये जानने के लिए वीडियो को लास्ट तक देखते रहें। नमस्कार दोस्तों, मैं हिमांशु आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel prime TV tech में। तो चलिए फ्रेंड्स, आज की इस इंटरेस्टिंग वीडियो को बिना किसी देरी के शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले बात कर लेते हैं यहाँ पे टीवी के लुक की, यानी कि फर्स्ट इंप्रेशन जो टीवी को देख करके यहाँ पे क्या फीलिंग आती है। तो दोनों ही टीवी के जो लुक्स हैं काफ़ी ज़्यादा सिमिलर लुक आपको यहाँ पे देखने मिल जाते हैं और यहाँ पे आपको बेजल लेस डिज़ाइन देखने मिल जाती है जो कि काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव बनाती है इस टीवी को। तो दोनों ही टीवी लुक वाइज काफ़ी ज़्यादा सिमिलर यहाँ पे देखने मिल जाते हैं और काफ़ी अच्छा यहाँ पे अट्रैक्टिव लुक आपको यहाँ पे देखने मिल जाता है। यहाँ पे दोनों टीवी में जो पोर्ट्स अवेलेबल हैं तो कौन-कौन से पोर्ट आपको देखने मिल जाते हैं। तो Mi TV की बात करें तो यहाँ पे आपको तीन HDMI port देखने मिल जाते हैं, जिनमें से एक ARC support के साथ में आता है, साथ में दो USB port देखने मिल जाते हैं, ईथरनेट पोर्ट देखने मिल जाता है, AV इन का पोर्ट देखने मिल जाता है, ऑडियो जैक देखने मिल जाता है, साथ में एंटीना पोर्ट आपको देखने मिल जाते हैं, यानी कि ऑलमोस्ट आपको सभी पोर्ट्स देखने मिल जाते हैं। वहीं पर बात करें यदि वन प्लस की टीवी की तो वन प्लस में आपको दो HDMI port देखने मिल जाते हैं, जहां पे ARC का सपोर्ट आपको नहीं मिलता है, और यहाँ पे आपको दो USB port देखने मिल जाते हैं, यहाँ पे आपको ऑडियो जैक का पोर्ट नहीं मिलता है वन प्लस में, और यहाँ पे ईथरनेट का पोर्ट मिल जाता है और आपको AV इन का पोर्ट मिल जाता है और ऑडियो इनपुट का पोर्ट मिल जाता है। तो यहाँ पे आपको दो चीज़ें मिस हो जाती हैं, एक ARC port नहीं मिलता आपको HDMI में और दूसरी चीज़ ऑडियो का आपको यहाँ पे ऑडियो जैक नहीं मिल रहा है। तो ये दो चीज़ें आपको यहाँ पे माइनस पॉइंट देखने मिल जा रही हैं वन प्लस की टीवी में। फ्रेंड्स, बात करते हैं यहाँ पे पिक्चर इंजन की। तो यहाँ पे दोनों ही टीवी में यदि हम बात करें तो Mi TV की यदि बात करें तो यहाँ पे आपको विविड पिक्चर इंजन देखने मिलता है। वहीं पे बात करते हैं oneplus tv की, तो oneplus tv में आपको गामा पिक्चर इंजन देखने मिल जाता है। oneplus tv में आपको काफ़ी ज़्यादा ओवर सैचुरेटेड कलर आपको देखने मिल जाते हैं। पिछला जो टीवी यहाँ पे लॉन्च हुआ था y series का, तो यहाँ पे टीवी में जो 32 इंच और 43 इंच में जो मॉडल जो लॉन्च हुए थे तो उनमें जो कलर देखने मिल रहा था काफ़ी ज़्यादा ओवर सैचुरेटेड कलर देखने मिला था। हो सकता है मे बी इस टीवी में वो प्रॉब्लम शायद फिक्स कर दी गई हो, लेकिन यदि आपको ओवर सैचुरेटेड कलर यदि पसंद है तो आप oneplus tv को चूज कर सकते हैं।
वहीं पे बात करें यदि mi TV की, तो mi TV में भी जो कलर वगैरह हैं काफ़ी अच्छे दिखते हैं इस प्राइस रेंज के हिसाब से, और डिसेंट टीवी है, काफ़ी अच्छा आपको यहाँ पे कलर्स वगैरह देखने मिल जाते हैं। फ्रेंड्स यदि बात करते हैं यहाँ पे प्रोसेसर की, तो दोनों ही टीवी में आपको सेम प्रोसेसर देखने को मिल जाता है। एमोलॉजी का कॉर्टेक्स का A fifty three quad core processor आपको यहाँ पर देखने मिल जाता है। बात करें जीपीयू की, तो mi TV में आपको माली का 450 जीपीयू, MP3 GPU देखने मिल जाता है। वहीं पे बात करें oneplus tv की, तो यहाँ पे आपको माली का 470 MP3 GPU देखने मिल जाता है। तो यहाँ पे थोड़ा सा डिफरेंस आपको देखने मिल जाता है, यानी कि वन प्लस में थोड़ा सा अपग्रेडेड आपको यहाँ पे जीपीयू देखने मिल जाता है। वहीं पे बात कर लेते हैं रैम और स्टोरेज की, तो दोनों ही टीवी में आपको सेम रैम और सेम स्टोरेज देखने मिल जाती है। वन जीबी की रैम और एट जीबी की इंटरनल स्टोरेज देखने मिल जाती है, जहां पे जो यूजेबल स्टोरेज है वो फोर जीबी है दोनों ही टीवी में। और फ्रेंड्स दोनों ही टीवी में आपको यहाँ पे सिंगल बैंड वाईफाई का कनेक्टिविटी आपको फीचर देखने मिल जाता है। वहीं पे आपको दोनों टीवी में 20 वॉट का डाउन फायरिंग साउंड यहाँ पे आउटपुट देखने मिल जाता है। तो यहाँ पे देखा जाए तो साउंड आउटपुट की, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा थिन यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा स्लिम है टीवी, तो यहाँ पे आपको उतना अच्छा साउंड एक्सपीरियंस देखने नहीं मिलेगा। बट जो यहाँ पे बात करें छोटे रूम के लिए तो काफ़ी ज़्यादा डिसेंट साउंड है। आप यहाँ पे काफ़ी नॉर्मल यदि आप इंजॉय करना चाहते हैं तो काफ़ी ज़्यादा डिसेंट साउंड है। बट यदि आप और अच्छा साउंड एक्सपीरियंस लेना चाहते हैं तो मैं सजेस्ट करूंगा कि एक साउंड बार आप यहाँ पे यूज करें तो वो ज़्यादा बेटर एक्सपीरियंस आप यहाँ पे ले पाएंगे। फ्रेंड्स अब बात करते हैं यहाँ पे ब्लूटूथ की, तो यहाँ पे दोनों ही टीवी में आपको ब्लूटूथ 4.2 का सपोर्ट देखने मिल जाता है। वहीं पे दोनों ही टीवी का जो रेजोल्यूशन है तो यहाँ पे आपको फुल एच डी रेजोल्यूशन 1920 H two one zero eight zero P का रेजोल्यूशन आपको देखने मिल जाता है। यहाँ पे बात करते हैं यदि ओएस की, ऑपरेटिंग सिस्टम की बात करें तो mi TV में आपको पैचवॉल का ऑपरेटिंग सिस्टम देखने को मिल जाता है, जो कि काफ़ी ज़्यादा स्मूथ वर्क करता है। और वहाँ यदि बात करें वन प्लस की, तो वन प्लस में आपको ऑक्सीजन प्ले का यहाँ पे यूएस ऑपरेटिंग सिस्टम जो देखने मिल जाता है, ओएस जो है ऑक्सीजन प्ले का ऑपरेटिंग सिस्टम देखने मिल जाता है। दोनों देखने वाइज काफ़ी ज़्यादा सिमिलर हैं और वन प्लस का जो ऑपरेटिंग सिस्टम है काफ़ी ज़्यादा पैचवॉल से मिलता जुलता है। तो यहाँ पे दोनों का ओवरऑल यदि देखा जाए तो काफ़ी ज़्यादा सिमिलर यहाँ पे आपको ओएस देखने मिल जाता है। फ्रेंड्स यहाँ पे दोनों ही टीवी में आपको DTS HD का सपोर्ट देखने मिल जाता है। साथ में यहाँ पे बात करते हैं कुछ सिमिलर फीचर्स की, तो जैसे कि दोनों ही टीवी में आपको किड्स मोड देखने मिल जाता है। mi TV में आपको एक फीचर देखने मिल जाता है डाटा सेविंग वाला। तो यदि आप डाटा सेवर को यदि ऑन करते हैं तो यहाँ पे आप, आप कम डाटा में तीन गुना ज़्यादा यहाँ पे कंटेंट को वॉच कर सकते हैं। तो ये फीचर काफ़ी अच्छा आपको यहाँ पे देखने मिल जाता है। और फ्रेंड्स बात करें ओवरऑल अदर फीचर्स की, तो कुछ मिलते जुलते आपको दोनों ही टीवी में फीचर्स देखने मिल जाते हैं। और यहाँ पे यदि बात करते हैं अब दोनों के कंक्लूजन की यदि बात करें, सबसे पहले बात कर लेते हैं कॉन्स की। तो mi TV के आ, mi TV में आपको यहाँ पे जो कॉन्स एक देखने मिल जाता है, जो कि यहाँ पे वाईफाई की जो कनेक्टिविटी है, तो यहाँ पे थोड़ा सा डिले आपको देखने मिल जाता है वाईफाई कनेक्टिविटी में। तो थोड़ा सा ये प्रॉब्लम आपको यहाँ पे mi TV में देखने मिल जाता है। और बाकी तो ओवरऑल इस बजट प्राइस रेंज में काफ़ी अच्छा टीवी आपको यहाँ पे देखने मिल जाता है। वहीं पे बात करें वन प्लस के टीवी के कॉन्स की, तो यहाँ पे आपको जो कलर्स हैं काफ़ी ज़्यादा ओवर सेचुरेटेड देखने मिल जाते हैं। तो ये कुछ आपको यहाँ पे कॉन्स दोनों ही टीवी में देखने मिल जाता है। बाकी जिस प्राइस रेंज में ये टीवी मिल रहे हैं तो ये काफ़ी अच्छा आ, अच्छा बजट सेगमेंट है। और यदि आप 40 इंच में टीवी लेना चाहते हैं तो यहाँ पे फुल एच डी टीवी काफ़ी अच्छा यहाँ पे आपको दोनों ही मॉडल देखने मिल जाते हैं। हालांकि जो mi TV का जो प्राइस है वो अभी कंफर्म नहीं हुआ है, फर्स्ट जून को ये कंफर्म हो जाएगा कि ये किस प्राइस रेंज में लॉन्च हो रही है। बट यहाँ पे एक मतलब अंदाज़ा यदि लगाया जाए तो बीस से इक्कीस हज़ार रुपये में आपको ये टीवी देखने मिलने वाला है। वहीं पर वन प्लस की टीवी के प्राइस की बात करें तो ये इक्कीस हज़ार रुपये में आपको यहाँ पे मिल रहा है, इक्कीस नौ सौ निन्यानवे में। और वहीं पे वन प्लस की टीवी की बात की जाए प्राइस की, तो यहाँ पे जो इसका प्राइस है इक्कीस नौ सौ निन्यानवे रुपये देखने मिल रहा है। और साथ में एच डी एफ सी में ऑफर मिल रहा है जहाँ पे आप एक से दो हज़ार रुपये का आपका ऑफर देखने मिल रहा है। तो ये एक अच्छा आपको यहाँ पे बेनिफिट देखने मिल जाएगा, क्योंकि टेन परसेंट का offer H D F C card यदि आप यूज़ करते हैं तो टेन परसेंट आपको यहाँ पे कैशबैक आपको देखने मिल जाएगा, जो कि यहाँ पे आपको टीवी लगभग बीस हज़ार रुपये तक की प्राइस रेंज में आपको देखने मिल जाएगा। तो यदि आप दोनों में से टीवी के यदि बात करें, आप कौन सा टीवी परचेस करें, तो मैं यही सजेस्ट करूंगा कि यदि आपको एक फुल एच डी टीवी ही परचेस करनी है, यानी कि आपको आ, कोई उतने ज़्यादा एच डी कंटेंट वगैरह यहाँ पे आपको वॉच नहीं करने हैं, कोई हाई क्वालिटी में आपको एच डी कंटेंट वगैरह वॉच नहीं करना है, तब तक तब तो आपके लिए बेस्ट रहेगा। यदि आप नेटफ्लिक्स या फिर ओ टी टी प्लेटफॉर्म वगैरह उतना ज़्यादा सर्व नहीं करते हैं, उतना ज़्यादा वॉच नहीं करते हैं, आपको नॉर्मल एच डी कंटेंट ही वॉच करना है, तब मैं सजेस्ट करूंगा कि आप दोनों में से कोई सा भी टीवी परचेस कर सकते हैं। यदि आपको यदि बात करें नेटफ्लिक्स या फिर प्राइम वीडियो जैसे कि ओ टी टी प्लेटफॉर्म्स के कंटेंट को वॉच करना है, तो फिर मैं सजेस्ट करूंगा कि आप फोर के टीवी लें, उसमें आप ज़्यादा पिक्चर मतलब जो पिक्चर क्वालिटी ज़्यादा अच्छी आप वहाँ पे देख पाएंगे। तो यहाँ पे दोनों टीवी में यदि आपका छोटा रूम है तब आप फुल एच डी टीवी ये दोनों में से कोई भी ले सकते हैं। तो क्योंकि यदि बात करें फोर के टीवी की, तो फोर के टीवी आपको दो से तीन हज़ार रुपये या फिर चार हज़ार रुपये और लगा करके आपको एक अच्छा फोर्टी थ्री इंच साइज में आपको एक फोर के टीवी मिल जाएगा। तो मेरा सजेशन यही रहेगा कि यदि आप फुल एच डी टीवी लेना चाहते हैं तभी आप इन दोनों टीवी में से कोई सा एक टीवी चूज कर सकते हैं। अब एक ऑप्शन और मैं आपको दे देता हूं, यदि आपको ए आर सी पोर्ट की जरूरत है तब आप mi TV तब आपके लिए आपको बेस्ट रहेगा, क्योंकि आपको वन प्लस में ए आर सी पोर्ट देखने नहीं मिलता है एच डी एम आई का, तो आप वहां पे mi TV चूज कर सकते हैं। और बाकी ओवरऑल यदि फीचर की बात की जाए तो लगभग लगभग आपको दोनों ही टीवी में सेम फीचर देखने मिल जाते हैं। लुक्स वाइज टीवी काफी ज्यादा सिमिलर देखने मिल रहा है, तो आप दोनों में से कोई सा भी टीवी चूज कर सकते हैं जो भी अवेलेबल आपको मिल जाता है। तो दोनों ही टीवी के मैं जो बाय लिंक है आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड करा दूंगा। mi TV अभी तो आया नहीं है, तो mi TV जैसे ही लॉन्च होता है तो उसका मैं बाय लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड करा दूंगा। साथ ही साथ में और मैं बेस्ट रिकमेंडेड टीवी के आपको जो लिंक है वो भी प्रोवाइड करा दूंगा अलग अलग साइजेस में, तो यदि आप चाहें तो उनको भी चेकआउट कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स उम्मीद करते हैं कि आज का वीडियो आप सभी लोगों को पसंद आया होगा। यदि वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिएगा और अपने फ्रेंड्स और फैमिली मेंबर के साथ में share जरूर करिएगा। और आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को जल्दी सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबाना ना भूलें, ताकि हम कोई सा भी अपडेट यदि यहाँ पे आपको कोई भी वीडियो अपलोड करते हैं या फिर कोई भी यहाँ पे पोस्ट वगैरह करते हैं तो उसका जो नोटिफिकेशन है वो आपको सबसे पहले मिल सके। तो फ्रेंड्स मिलते हैं एक नई और इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ में, तब तक के लिए जय हिंद।